आम आदमी पार्टी ने एक मरतबा फिर BJP पर संगीन इल्ज़ाम लगाया है। पार्टी ने एक मरतबा अपने एमएलएस को तोड़ने का इल्ज़ाम लगाते हुए सबूत होने का भी दावा किया। cm केजरीवाल ने भी एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा कि हमारे MLAs को 25-25 Crore रुपए का ऑफर दिया गया है।
दिल्ली में भी दो बार भारतीय जनता पार्टी ऑपरेशन लोटस करने की कोशिश कर चुकी है। 2013 में जब आम आदमी पार्टी के 28 विधायक चुन के आए थे, तब भारतीय जनता पार्टी ने जी तोड़ कोशिश करी थी आम आदमी पार्टी के विधायकों को खरीदने की। आम आदमी पार्टी ने स्टिंग करके तब भारतीय जनता पार्टी के उपाध्यक्ष शेर सिंह डागर का एक स्टिंग देश के सामने रखा था कि वो आम आदमी पार्टी के विधायकों को खरीदने की कोशिश कर रहा है। फिर से तकरीबन डेढ़ साल पहले 2022 में ऑपरेशन लोटस के माध्यम से दिल्ली के विधायकों को 20-20 Crore रुपए का ऑफर देकर खरीदने की कोशिश की गई। दोनों बार ये ऑपरेशन लोटस फेल हुआ, क्योंकि जो आम आदमी पार्टी के विधायक हैं वो भारतीय जनता पार्टी की धमकियों से नहीं डरते हैं, भारतीय जनता पार्टी के लालच में नहीं आते हैं। तो इस बार भारतीय जनता पार्टी ने ऑपरेशन लोटस 2.0 चालू किया है, जिसमें उनका इरादा है कि अरविंद केजरीवाल जी को इस तथाकथित शराब घोटाले के झूठे आरोप में ईडी से गिरफ्तार कराएंगे। अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार करने के बाद आम आदमी पार्टी के विधायकों को डरा के, धमका के, पैसे दे के विधायकों को खरीद के दिल्ली की सरकार को गिराने की कोशिश करेंगे और दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाएंगे।
वहीं आम आदमी पार्टी लीडर दुर्गेश पाठक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि BJP ने फिर एक मर्तबा अपना ऑपरेशन लोटस शुरू किया है। उन्होंने कहा कि हमारे MLAs को धमकी दी जा रही है कि वो BJP में शामिल हो जाएं, वरना जेल में डाल दिए जाएंगे।
पिछले कुछ दिनों से भारतीय जनता पार्टी एक रोग से ग्रसित है। उस रोग का नाम है ऑपरेशन लोटस। ये इन्होंने इसको कई राज्यों में चलाया, उन्हें सफलता भी मिली, चाहे वो कर्नाटका हो, चाहे वो गोवा हो, चाहे वो अरुणाचल प्रदेश हो। इन्होंने दिल्ली में भी कई बार ऑपरेशन लोटस चलाने की कोशिश की और पिछले एक हफ्ते से पिछले कुछ दिनों से ये दिल्ली में फिर से ऑपरेशन लोटस चलाने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे कई सारे एमएलए से इन्होंने संपर्क किया है, उसमें सबसे एक ही बात ये कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी को हम ख़त्म करने वाले हैं। मनीष सिसोदिया जी को अरेस्ट कर लिया, संजय सिंह जी को अरेस्ट कर लिया, सत्येंद्र जैन जी को अरेस्ट कर लिया और बहुत जल्दी हम अरविंद केजरीवाल जी को अरेस्ट कर लेंगे। अरेस्ट करने के बाद सभी विधायकों को तोड़कर आम आदमी पार्टी को पूरी तरह से ख़त्म कर देंगे। और इसलिए जिन भी विधायकों से इन्होंने संपर्क किया है उनको ये 25 Crore रुपए का ऑफर दे रहे हैं और साथ ही साथ उनको आगामी चुनाव में टिकट की भी कमिटमेंट कर रहे हैं। जो बातचीत ये कह रहे हैं उसमें हालांकि इन्होंने कहा है कि अब तक 21 एमएलए से इन्होंने संपर्क किया है। जो हमने पार्टी के अंदर इंटरनली हम लोगों ने सारा देखा, चेक किया तो पता चला लगभग 7 एमएलए से इन्होंने अब तक संपर्क किया है और उन सातों ने इनको मुंह पे ही मना कर दिया और कईयों ने इनकी रिकॉर्डिंग भी कर ली है।